हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। मेरा नाम है ध्रुव और आप देख रहे हैं The Learners Community. आज की वीडियो में हम बात करेंगे 5th semester के एजुकेशन सब्जेक्ट के बारे में, जो कि है Making the Workplace Inclusive. ये आपका सब्जेक्ट है। आज की वीडियो में हम इस सब्जेक्ट के Question paper को देखेंगे। इससे पहले भी मैं एक Question paper ला चुका हूँ जो कि 2022 का था। ये वाला Question paper 2021 का है। इस Question paper में हम देखेंगे कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ठीक है, और उन क्वेश्चंस के आंसर आप किस प्रकार बना के लिख सकते हैं। इन सब चीज़ों के बारे में आज की वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो पूरा देखें। दो Question paper इसके इस वीडियो के बाद आपके पास दो Question paper हो जाएंगे प्रीवियस ईयर के, जिनके अकॉर्डिंग आप एनालाइज कर सकते हैं कि कौन से क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछे जा सकते हैं। और साथ के साथ आज ही या फिर कल सुबह तक हमारे चैनल पर एक मोस्ट Important video आएगी, जिसके अंतर्गत हम पूरी की पूरी बुक, जो कि Making the Workplace Inclusive है, इस कंप्लीट बुक का हर एक चैप्टर का Important question with answer आपको देंगे। तो उस वीडियो को जल्द जरूरी देखिए, ठीक है। जल्द से जल्द हो सकेगा तो हम उसे अपलोड कर देंगे अपने चैनल पर, तो उसके लिए आप वेट करिए। तो चलिए वीडियो को शुरू कर दें। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ऐसे ही Important वीडियोस के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, आप हमारा ऐप जरूर डाउनलोड करिए। ऐप के फीचर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। ये Question paper है, ठीक है, ये उसका paper code है। Making the Workplace Inclusive मतलब कार्यस्थल को समावेशी बनाना है। यहाँ पे हम Question paper के इंस्ट्रक्शंस के बारे में बात नहीं करेंगे, हम डायरेक्टली कौन से क्वेश्चंस मोस्ट Important हैं, रिपीटेड हैं, इनके बारे में बात करेंगे। और देखिए इस Question paper में कहीं-कहीं आपको मिस्टेक देखने को मिल जाएगी, ठीक है। तो ये मिस्टेक आप इंग्लिश वाले सेक्शन के हिसाब से चेक कर सकते हैं। यहाँ पे 2026 लिखा है, परंतु यहाँ पे 2006 लिखा है, तो 2006 क्या है, राइट है। अब बात करें क्वेश्चन की, विकलांग व्यक्तियों की राष्ट्रीय नीति 2006 का आलोचनात्मक विश्लेषण करिए। देखिए दो विकलांग व्यक्तियों के लिए राष्ट्रीय नीति लाई गई थी, एक लाई गई थी 1995 में जो कि मोस्ट Important है, और एक लाई गई थी 2006 में। ये जो दो है one of the most important questions इनके से बनते हैं। तो इन दोनों राष्ट्रीय नीतियों के बारे में आप हमारे चैनल पर जो वीडियोस दी गई हैं उनमें चेकआउट कर सकते हैं। अदरवाइज आप internet पे इनके बारे में ज़रूर पढ़ के एग्जाम में जाइए, क्योंकि one of the most important question है। इसके ऊपर एक आपको एक कंप्लीट चैप्टर भी मिलेगा आपकी बुक में अगर आप देखेंगे, ठीक है। तो ये वाला जो क्वेश्चन है one of the most important question है। या तो आपसे यहाँ पे 1995 पूछ लिया जाएगा या 2006 पूछ लिया जाएगा, या फिर पूछा जा सकता है कि 1995 और 2006 की जो राष्ट्रीय नीति थी इनके बीच में अंतर क्या है। आपको अंतर स्पष्ट करना है। अंतर का मतलब कि भाई 1995 में जो चीज़ें दी गई थी 2006 में क्या वो चीज़ें दी गई हैं या उनसे अलग और उनसे ज़्यादा चीज़ें आपको प्रोवाइड कराई गई हैं, ठीक है। तो ये आप इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिए कि 2006 और 1995 की जो राष्ट्रीय विकलांग नीति है उसके बारे में आपको अच्छे से जानकारी होनी चाहिए।
अब इसके बारे में बात करें कि 2006 की, तो 2006 की जो नीति थी उसमें आपको एक्स्ट्रा चीज़ें देखने को मिल जाती है। आरक्षण और ज़्यादा अच्छे से बढ़ा दिया गया था। जो विकलांगता आपको पता होगा कि अलग-अलग प्रकार की डिसेबिलिटीज़ होती हैं लोगों में, ऐसा नहीं है कि कोई शारीरिक है या पूरी दुनिया में सभी शारीरिक है, नहीं, कुछ लोग मानसिक हैं, शारीरिक है, कुछ लोग किसी और प्रकार की मेंटेलिटी से गुजर रहे हैं, ठीक है। तो इस प्रकार की जो चीज़ें हैं, जब उन्नीस सौ पंचानवे में विकलांगता की नीति लाई गई थी उसके अंदर केवल अराउंड सात विकलांगताओं को रखा गया था, परंतु जो 2006 में आई उसमें अभी कंफर्म नहीं है मेरे हिसाब से, पर आप देख सकते हैं वीडियोस में 21 के आसपास आपको देखने को मिल जाएंगी विकलांगताएं। इनको क्या करा गया था, नियुक्त किया गया था, रखा गया था कि भाई 21 विकलांगताओं के अंदर अगर कोई व्यक्ति आता है तो वो विकलांग व्यक्ति राष्ट्रीय नीति के अंतर्गत आता है और जितनी सुविधाएं उसको नॉर्मल व्यक्ति नॉर्मल व्यक्तियों को नहीं दी जाती वो सुविधा उस व्यक्ति को दी जाएंगी। तो इस चीज़ का आपको बहुत अच्छे से क्या रखना है, ध्यान रखना है। अब बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, समावेश के संबंध में कार्यवाही के लिए डकार ढांचे के बारे में विस्तार से वर्णन कीजिए। डकार जो सम्मेलन हुआ था, ठीक है, किसके लिए भाई, समावेशन के लिए कि भाई सभी बच्चों को या जितने भी बच्चे हैं, समान बच्चे और विकलांग बच्चे सभी को समान रखकर समाज में आगे बढ़ने की जो नीति थी, इस चीज़ के ऊपर जो डकार सम्मेलन हुआ था इसके बारे में आपको क्या करना है, अच्छे से जानकारी प्राप्त करनी है। डकार सम्मेलन के लिए हमारे चैप्टर पर वीडियो अपलोडेड है, ठीक है, सॉरी हमारे चैनल पर वीडियो अपलोडेड है, आप उसमें जाके चेकआउट कर सकते हैं। अच्छे प्रकार से गुलफिशा मैम ने आपको डकार सम्मेलन के बारे में एक्सप्लेन किया है। डकार सम्मेलन में आप देखिए इसमें क्या पूछा गया है कि भाई डकार सम्मेलन में जो जो चीज़ों के बारे में बात करी गई थी उनके बारे में आपको यहाँ पे क्या करना है, विस्तार में बताना है। विस्तार का मतलब भाई ऐसा ना हो कि आप छोटे से पॉइंट में दो चार पॉइंट में बता दें, नहीं, यहाँ पे आपको हर एक पॉइंट को डिस्क्राइब करना है। जैसे कि भाई डकार सम्मेलन में समावेश के बारे में बात करी गई थी, समावेश के अंतर्गत किन पॉइंटों के बारे में बात करी गई कि भाई बच्चों को समानता से शिक्षा प्राप्त हो, अगर वो विकलांग है, ठीक है, तो उसकी उनकी जो विकलांगता है उसको ध्यान में रखकर टीचर उन्हें स्पेशल एजुकेशन के बारे में समझाए, स्पेशल एजुकेशन दे, साथ के साथ उनके साथ किसी भी प्रकार का भेदभाव ना हो, चाहे उनके पास संसाधन की पहुंच के बारे में बात करा जाए, शिक्षा के बारे में बात करा जाए, लोगों के साथ रहन सहन के बारे में बात करा जाए। तो ये जितने भी क्षेत्र हैं इन सभी क्षेत्रों में उनके साथ समानता होनी चाहिए, किसी भी प्रकार का भेदभाव उनके साथ नहीं होना चाहिए। तो डकार सम्मेलन में इन प्रकार की बातें की गई थी, तो आप इनको अच्छे से पढ़िए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो भाई, और देखिए आपके चैप्टर में कुछ जो सम्मेलन हुए थे उन सम्मेलनों के बारे में आपको अच्छे से जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि एक सम्मेलन से रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है जिसके बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। भारतीय संदर्भ को ध्यान में रखते हुए स्कूल के संबंध में विविधता और अक्षमता के बारे में विस्तार से बात करिए। विविधता और अक्षमता की बात करी गई है, किसको ध्यान में रखते हुए भाई, भारतीय भारत को संदर्भ में रखते हुए कि भाई स्कूल जैसे हमारे यहाँ प्राइवेट या कोई से भी स्कूल ले लीजिए, प्राइवेट गवर्नमेंट, तो प्राइवेट और गवर्नमेंट स्कूल में जो स्कूल्स हैं उनमें विविधता और अक्षमता के बारे में विस्तार में बात करनी है। भाई क्लासेस में आपको विविधता देखने को मिल जाती है, बच्चे अलग अलग बैकग्राउंड से आ रहे हैं, अलग अलग जनजाति के बच्चे हैं, धर्म के बच्चे हैं, लिंग अलग अलग प्रकार के लिंग के बच्चे हैं, भाई लड़कियां लड़के एक साथ पढ़ रहे हैं साथ में, और जो अलग अलग प्रकार के लिंग है वो भी बच्चे पढ़ रहे हैं। तो इस प्रकार की विविधता देखी जाती है। साथ के साथ अक्षमता की बात करें तो भाई कोई व्यक्ति किसी प्रकार की डिसेबिलिटी से ग्रस्त है, ठीक है, विकलांगता से ग्रस्त है, भाई वो चल नहीं पा रहा, उसका मानसिक संतुलन बाकी बच्चों से थोड़ा ठीक नहीं है, ठीक है, बाकी बच्चों के मुकाबले थोड़ा कम है, तो इस प्रकार की जो अक्षमता है वो हमारे यहाँ भारतीय स्कूलों में देख देखी जा सकती है। आपने भी अपनी डेली लाइफ में, स्कूल लाइफ में देखा होगा ज़रूर कि इस प्रकार का कोई एक बच्चा जो कि पूरी क्लास में एक बच्चा जो कमज़ोर है दिमाग से, ठीक है, तो अगर वो ग्रस्त है किसी प्रकार की विकलांगता से या अक्षमता से, तो इसके बारे में आपको यहाँ पे क्या करना है, विस्तार से बताना है। विस्तार का मतलब कि आप कंप्लीट में नोट्स भी बनाइए, साथ के साथ एग्जाम में अगर आप लिख रहे हैं तो पॉइंट बाय पॉइंट में लिखिए, आप छोटे छोटे पैराग्राफ बनाने की भी कोशिश करिए। अब अगले क्वेश्चन को देखें। देखिए ये एक ऐसा Question paper है जिसमें आपकी सोच के ऊपर आपका आंसर बेस्ड करता है। ऐसा नहीं है कि हमने आपको कोई पर्टिकुलर आंसर बता दिया और आपसे बिल्कुल वही क्वेश्चन पूछा गया, नहीं। हो सकता है क्वेश्चन को इस तरह से पूछा जाए कि वहाँ पे आपको आंसर तो वही लिखना है जो हमने बताया है, परंतु उस आंसर को इस तरह से घुमा के आपको लिखना पड़ेगा कि एग्जामिनर को लगे कि हाँ आपने क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अपना आंसर दिया है, आपने कहीं से डायरेक्टली डिट्टो टेपा नहीं है। ठीक है, तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है कि आपको आंसर को भी अच्छे प्रकार से लिखना है, बना बना के जिस प्रकार से क्वेश्चन पूछा गया है। मान नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानदंडों के अनुसार भारत में काम करने वाले स्कूल चाहे सरकारी हों या निजी, समावेशी होने चाहिए। विस्तार से चर्चा करें कि वे कैसे समावेशी हैं और वो कैसे समावेशी बन सकते हैं। आप देखिए इस क्वेश्चन में दो प्रकार की चीज़ें पूछी गई हैं कि भाई जो स्कूल है वो समावेशी कैसे हैं, इसके ऊपर आपको बताना है, और कैसे हम उन्हें और ज़्यादा समावेशी बना सकते हैं इसके ऊपर। तो क्या कहा गया है कि भाई भारत में जो स्कूल है, चाहे गवर्नमेंट हो चाहे प्राइवेट, वो स्कूल माना गया है या फिर स्टैटिक्स जो डेटा सरकार के पास है कि वो भाई स्कूल में जो बच्चे पढ़ रहे हैं वो सही प्रकार से पढ़ रहे हैं और वो स्कूल क्या है, समावेशी स्कूल है। पर आप इस चीज़ को कैसे देखेंगे कि भाई स्कूल समावेशी है या नहीं है, और या हम उसे किस प्रकार से समावेशी बना सकते हैं। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, कुछ पॉइंट अपने हिसाब से बनाइए। देखिए कि भाई स्कूल में अगर कोई निगरानी के लिए जाता है तो देखा जाएगा कि भाई जो विकलांग बच्चे हैं और जो समान बच्चे हैं उनके साथ भेदभाव तो नहीं किया जा रहा है, ठीक है, मतलब विकलांग बच्चों के साथ भेदभाव और समान बच्चों के साथ अच्छे प्रकार का व्यवहार तो नहीं किया जा रहा है। विकलांग जो बच्चे हैं या अक्षमता वाले जो बच्चे हैं, डिसेबल बच्चे जिन्हें कहते हैं, ठीक है, तो उन बच्चों के साथ किसी प्रकार का भेदभाव हो गया, उनको शिक्षा में कम मदद करी जा रही है, सामान्य बच्चों की अधिक मदद करी जा रही है। तो इस प्रकार की जो चीज़ें हैं, इन प्रकार की चीज़ों से हम पता कर सकते हैं कि भाई स्कूल समावेशी है या नहीं। अगर समावेशी स्कूल होगा तो सभी बच्चों को समानता का अधिकार होगा, सभी बच्चे अपना सवाल पूछ सकते हैं, टीचर उन सबकी मदद करेगा और जो विकलांग बच्चे हैं उनकी अधिक मदद करेगा। परंतु अगर स्कूल समावेशी नहीं है तो वहाँ पे एक चीज़ ये देखने को मिलेगी कि भाई बच्चों के साथ भेदभाव काफ़ी हद तक हो रहा है, साथ में उनके पास संसाधनों की भी कमी है। संसाधनों से यहाँ तात्पर्य है कि भाई विकलांग बच्चों के लिए आपको पता होगा कि कुछ एक्स्ट्रा चीज़ों की आवश्यकता पड़ती है। भाई किसी प्रकार की मशीन हो गई, किसी प्रकार की तकनीकी टेक्नोलॉजी हो गई जिसका प्रयोग करके बच्चों को पढ़ाया जाता है। तो ये जो चीज़ें हैं ये अगर स्कूल में उपलब्ध हैं तो मतलब स्कूल एक समावेशी स्कूल है। विकलांगता के लिए जो बच्चे हैं उनके लिए एक अच्छा स्कूल माना जाता है, ठीक है। अगर यही चीज़ें नहीं हैं तो स्कूल समावेशी नहीं है। और साथ के साथ टीचर का रवैया बच्चों के प्रति किस प्रकार का है, इस चीज़ को भी ध्यान में रखा जाता है समावेशी को देखते समय कि भाई अगर टीचर का जो रवैया है अगर बच्चों के अलग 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 बच्चों के अलग अलग प्रकार से है तो फिर क्या है, वो इस टीचर समावेशी को ध्यान में रखता है नहीं। अगर सपोज़ करिए एक टीचर है जो सामान्य बच्चों से तो अच्छे प्रकार का व्यवहार कर रहा है, परंतु वहीं एक बच्चा जो कि कमज़ोर है या विकलांग है किसी प्रकार से, उसके साथ अच्छा प्रकार का व्यवहार नहीं कर रहा, तो वो टीचर समावेशी को ध्यान में नहीं रख रहा। तो इस प्रकार की जो चीज़ें हैं आपको ध्यान में रखनी है और आपको आंसर बनाना है। किस प्रकार से हम भाई समावेशी बना सकते हैं कि अधिक से अधिक हम टीचर्स को समावेशन के बारे में ज्ञान दे सकते हैं। स्कूल पे, स्कूलों में हम बात करें तो भाई टेक्नोलॉजी अच्छी प्रकार की पहुंचा सकते हैं, अधिक से अधिक संसाधनों बच्चों तक पहुंचा सकते हैं, ठीक है, जिससे क्या होगा बच्चे अच्छे से पढ़ पाएंगे और समावेशी स्कूल बन पाएगा। बात करें विकलांगता और असमर्थता या दुर्बलता के बीच अंतर करें, निम्नलिखित पर विस्तार करें। भाई विकलांगता और अक्षमता के ऊपर आपको यहाँ क्या करना है, करना है। शारीरिक संबंधी सेरेब्रल पाल्सी या श्रवण दोष। श्रवण दोष से मतलब है कि भाई सुनने की क्षमता बच्चों की कमज़ोर होती है या फिर सुनने की क्षमता ही नहीं होती, सेरेब्रल पाल्सी, ठीक है। ये जो दो बीमारियां हैं, या आप कह सकते हैं कि दो प्रकार की अक्षमता या विकलांगता है, इनके ऊपर आपको उदाहरण देते हुए Explain करना है विकलांगता और अक्षमता को। वहीं तांत्रिक संबंध की भाई न्यूरोलॉजिकल की बात करें तो सीखने की अक्षमता और स्वलीनता, सीखने की अक्षमता और स्वलीनता, ये जो है इन चीज़ों को आपको क्या करना है, अच्छे प्रकार से Explain करना है अपने आंसर के अकॉर्डिंग। आंसर में क्या पूछा गया, विकलांग, एक चीज़ विकलांगता की है और एक चीज़ दुर्बलता की है, तो इस चीज़ को यहाँ पे आपको क्या करना है, Explain करना है। सीखने में अक्षमता एक प्रकार की विकलांगता हो सकती है, स्वलीनता एक प्रकार की अक्षमता हो सकती है बच्चों के अंतर्गत, ठीक है। इसके लिए इन सभी आंसर्स के लिए आपको कंप्लीट जो चैप्टर वीडियो है वो आपको जल्द ही हमारे चैनल पर देखने को मिलेगी, जिसमें हमने प्रत्येक चीज़ को Explain किया है। और अगर आपने वो वीडियो देखी है तो आप आंसर अच्छे प्रकार से बना पाएंगे अपने एग्जामिनेशन में, तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखिए। बात करें भाई यहाँ पे शॉर्ट नोट्स बनाने के लिए आ गया, किन्हीं भी दो पॉइंट को आपको संक्षिप्त टिप्पणी देनी है। बहुविकलांगता, एक व्यक्ति जो कि एक प्रकार से एक से ज़्यादा विकलांगताओं से ग्रस्त है, भाई उदाहरण के तौर पर लेकिए एक व्यक्ति चल नहीं पा रहा, साथ के साथ उसकी आंखों की क्षमता भी कमज़ोर है या फिर आ, वो जन्म से ही नहीं देख सकता, तो दो प्रकार की विकलांगताएं होगी। एक व्यक्ति जो कि बोल और सुन नहीं पा रहा, ये दो प्रकार की विकलांगता होगी, ठीक है। तो एक से अधिक विकलांगता वाला व्यक्ति बहुविकलांगता के क्षेत्र में आता है, तो उसके ऊपर आपको यहाँ पे Explain करना है।
फिर आता है स्पेशल एजुकेशन, मतलब विशेष शिक्षा। यहाँ पे देख सकते हैं सेकंड पॉइंट में स्पेशल एजुकेशन लिखा है, यहाँ पे मिटा हुआ है। तो जो विशेष या फिर स्पेशल एजुकेशन है वो किन बच्चों को दी जाती है? वह बच्चे जो कि बाकी बच्चों के मुकाबले कमज़ोर होते हैं किसी भी क्षेत्र में, भाई पढ़ने लिखने में कमज़ोर है, ठीक है, वो कोई बच्चा सामान्य रूप से अच्छे प्रकार से नहीं कर पा रहा है तो मतलब वो कमज़ोर है, तो उसको स्पेशल एजुकेशन दी जाएगी। कोई बच्चा विकलांग है उसको स्पेशल एजुकेशन दी जाएगी। किसी प्रकार की दुर्बलता से ग्रस्त है, भाई हम कह सकते हैं कि एक प्रकार से उसकी देखने की क्षमता कमज़ोर है, ठीक है, सुनने की क्षमता कमज़ोर है, तो वो क्या है, एक प्रकार की विकलांगता से या फिर दुर्बलता से ग्रस्त है, तो हम उसको क्या देंगे, स्पेशल एजुकेशन देंगे। डिसलेक्सिया एक प्रकार की आप कह सकते हैं कि दुर्बलता है, ठीक है, तो इसके ऊपर आपको यहाँ पे Explain करना है। स्कूल में बहिष्करण, मतलब स्कूल में बहिष्करण से तात्पर्य है कि भाई स्कूल में एक बच्चे को बहिष्कार कर दिया जा रहा है, पूरी क्लास या पूरा स्कूल उस बच्चे का, एक पर्टिकुलर बच्चे का बहिष्कार कर रहा है, और अगर वो, तो इसके ऊपर आपको क्या करना है, Explain करना है। ज़्यादातर ये उन बच्चों के साथ होता है जो विकलांग होते हैं, जो नॉर्मल बच्चों के साथ अच्छे प्रकार से घुल मिल नहीं पाते, ठीक है, तो हो सकता है कि क्लास के सभी बच्चे उसका बहिष्कार कर रहे हों, टीचर भी उस पर उस पर अच्छे से ध्यान ना रख रहे हों। इन चीज़ों को ध्यान में रखकर आपको यहाँ पे अपना शॉर्ट नोट्स बनाने हैं। शॉर्ट नोट का मतलब आप भाई सात से आठ लाइन लिख सकते हैं, अगर आप और अच्छे से Explain कर पाए तो और अच्छे से आप Explain कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका Question paper है, इसमें जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं, हो सकता है ये प्रीवियस Question paper में भी हो, कुछ क्वेश्चंस मैच खाते हैं आप तो चेकआउट कर सकते हैं। जो क्वेश्चन मैच खा रहे हैं उन क्वेश्चन को आप और अच्छे से Explain कर सकते हैं अपने एग्जाम में, अच्छे से पढ़ के जाइए। तो ये थी आपकी आज की वीडियो। वीडियो कैसी लगी आप हमें ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, हमारे ऐप का लिंक दिया गया है, आप हमारे ऐप को डाउनलोड करके हमारे ऐप पे नोट्स से स्टडी कर सकते हैं। साथ को साथ में साथ आपको और ज़्यादा जो updates है वो ऐप के थ्रू ही मिल जाएंगी। आप अपना एडमिट कार्ड ऐप पे देख पाएंगे, ठीक है। डेट शीट भी वहाँ पे अवेलेबल है, और तो और कॉलेज के जो नोटिफिकेशन है वो भी आपको हमारे ऐप पे देखने को मिल जाएंगे। साथ के साथ टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, आप हमसे टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं। Instagram का दिया गया है, आप हमसे Instagram पर जुड़ सकते हैं। और वीडियोस के लिंक भी दिए गए हैं जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारी अवेलेबल है। एक बार जाने से पहले डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेक करिए, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें वहाँ पे अवेलेबल है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for visiting on my channel guys.